Hey guys what's up BAAHUBALI trick में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं फोटोसिंथेसिस का जो और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है उनको सॉल्व करने वाले हैं। हमने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, तो वीडियो आप जाके देखिए, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए हैं और फिर कुछ क्वेश्चन बच गए थे, वीडियो लंबा हो जाता इसलिए मैंने एक नया वीडियो बनाने का सोचा। तो इस वीडियो में हम और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, सी थ्री तथा सी फोर पादपों के मध्य महत्वपूर्ण अंतर उत्पन्न करने वाली प्रक्रिया है। वाष्पोत्सर्जन, ग्लाइकोलिसिस, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश श्वसन। तो बताइए क्या लगता है? तो देखिए C three C four plant में वाष्पोत्सर्जन पाया जाता है, ग्लाइकोलिसिस भी होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है, लेकिन मेन डिफरेंस जो है प्रकाश श्वसन या फोटो रेस्पायरेशन का है, ठीक है। देखिए सी थ्री प्लांट जो है उसमें प्रकाश श्वसन या फोटो रेस्पायरेशन देखा जाता है और सी फोर प्लांट में ये प्रकाश श्वसन नहीं देखा जाता। तो मेन अंतर किसका है? प्रकाश श्वसन का है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण में प्रथम अभिक्रिया होती है जल का प्रकाश अपघटन, पर्णहरित अणु का उत्तेजन, एटीपी का निर्माण और सी ओ टू का स्थिरीकरण। तो देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहाँ होती है? मुख्यतः देखा जाए पौधों में तो वो क्लोरोफिल में होगा, और जब तक क्लोरोफिल एक्टिवेट नहीं होगा, है ना, एक्साइटेड नहीं होगा, तब तक प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी। तो पहला काम ही क्या है, प्रकाश जो पर्णहरित है, क्लोरोफिल है, उसको उत्तेजित करना, क्या या एक्टिवेट करना है ना, ठीक। अगला देखते हैं, क्वांटोसोम किसमें पाए जाते हैं? स्ट्रोमा में, ग्रेना में, माइटोकॉन्ड्रिया में, गोल्जी काय में, ठीक है। तो इसका आंसर, इसको मैं समझाऊंगा भी, है ना। इसका पहला आंसर तो है ग्रेना में, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन सेम टू सेम मिलता जुलता है, क्वांटोसोम किसकी सतह पर पाए जाते हैं? प्लाज्मोडेस्मेटा, क्रिस्टी, थैलेकॉइड, नाभिकीय झिल्ली में। तो इसका आंसर है थैलेकॉइड झिल्ली, है ना। तो अब इसको समझते हैं कि क्या है, तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ। देखिए ये क्या है, इसको मान लीजिए आप, ये है ए माइटोकॉन्ड्रिया है, सॉरी क्लोरोफिल है, ठीक है। और क्लोरोफिल में मैंने बताया था कि ये सिक्के के समान एक स्ट्रक्चर पाया जाता है, कॉइन के समान, जो एक के ऊपर एक जमा हुआ रहता है। इसको हम क्या बोलते हैं? ग्रेना बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? ग्रेना। ये सारे समूह जो है इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोल देते हैं ग्रेना, है ना। लेकिन यदि एक सिक्का मैं उठा के यहाँ रख दूँ, ये लो मैंने रख दिया, तो इसको अब मैं क्या बोलूँगा? एक सिक्के को थैलेकॉइड बोलूँगा। क्या बोलूँगा? थैलेकॉइड। और थैलेकॉइड में ही क्या हो पाया जाता है, ये देखिए थैलेकॉइड में ही क्वांटोसोम पाया जाता है सतह पर, थैलेकॉइड के सतह पर, ठीक है। क्या पाया जाता है? क्वांटोसोम, है ना। तो इस तरीके से आंसर क्या हुआ? अगर ग्रेना दिया है तो ग्रेना भी पाया जाता है। भाई बहुत सारे सिक्के हैं, हर सिक्के में पाया जा रहा है, मतलब सिक्के के समूह को ही क्या बोल देते हैं? ग्रेना बोल देते हैं। सिक्का नहीं, थैलेकॉइड, मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ। और अगर थैलेकॉइड आंसर ऑप्शन में दिया है तो थैलेकॉइड होगा, ठीक है। दोनों समझ में आए? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण के समय निकली ऑक्सीजन का स्रोत होता है। प्रकाश संश्लेषी एंजाइम, पत्तियों में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट, जल, कार्बन डाइऑक्साइड। मतलब ये है कि पौधे जो है कार्ब ऑक्सीजन छोड़ते हैं, सबको पता है। तो वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं तो वो निकलता कहाँ से है वो ऑक्सीजन? तो वो निकलता है जल से, ठीक है। कहाँ से? जल से। जल जो है एच टू ओ टूट जाता है, है ना, हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में, तो ये ऑक्सीजन बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन जल के प्रकाशीय अपघटन से उत्पन्न होती है, यह सिद्ध किया था रूबेन व कामेन ने, रॉबर्ट मेयर ने, एम केल्विन ने, ब्लैकमैन ने। तो देखिए इसका आंसर है ऑप्शन ए, रूबेन व कामेन। इसकी व्याख्या देख लीजिए कि सैंतीस की बात है, उन्नीस सौ सैंतीस के हिल नामक जो साइंटिस्ट थे उन्होंने बताया कि ऑक्सीजन जो निकलता है वो जल से निकलता है, है ना, जल से ऑक्सीजन पैदा होता है, ये बात उन्होंने बता दिया था, प्रतिपादित कर दिया था। लेकिन बाद में जब इकचालीस, उन्नीस सौ इकचालीस की बात है, चा-, चार साल बाद हिल ने जो एक बताया ऑक्सीजन जो है जल से पैदा होती है, उसके चार साल बाद उन्नीस सौ इकचालीस में रूबेन ने ये बात प्रू-, प्रूफ किया। क्या किया? प्रूफ किया कि हाँ ऑक्सीजन जो निकलता है वो पानी से ही निकलता है। तो इसमें प्रूफ करने वाला क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसलिए रूबेन व कामेन, ठीक, ऑप्शन में दिया है, है ना। अगला देखते हैं, प्रकाश श्वसन में भाग लेने वाले कोशिकांग है माइटोकॉन्ड्रिया, पेरोक्सिसोम, ग्लाइकोसोम। माइटोकॉन्ड्रिया केंद्रक, ribosome, mitochondria chloroplast, ribosome, mitochondria chloroplast और पेरोक्सिसोम। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी। देखिए प्रकाश श्वसन या फोटो रेस्पिरेशन तीन अंगों में होता है, कोशिकांगों में होता है। कौन कौन सा? एक तो हो गया क्लोरोप्लास्ट, दूसरा हो गया माइटोकॉन्ड्रिया और तीसरा हो गया पेरोक्सिसोम, है ना। तो ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड एवं ऑक्सीजन का संतुलन किसके द्वारा बनाया जाता है? प्रकाश श्वसन, प्रकाश संश्लेषण, सी फोर चक्र, तापक्रम। तो आंसर है ऑप्शन बी, प्रकाश संश्लेषण, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड को वातावरण से ग्रहण किया जाता है, फिर बना उसी कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज और ऑक्सीजन, फिर उस बने ऑक्सीजन को बाहर निकाल दिया जाता है, फिर वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड लिया जाता है, फिर ऑक्सीजन बाहर निकाल दिया जाता है स्टोमेटा के खुलने और बंद होने से, ठीक। तो इस तरीके से प्रकाश संश्लेषण से कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का संतुलन बना रहता है, है ना। अगला देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण के लिए सर्वाधिक प्रभावी तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश का रंग है लाल, हरा, पीला, बैंगनी। तो याद रखिए लाल, ठीक है। अगला देखते हैं, ऐसा पौधा जिसका क्लोरोप्लास्ट द्विरूपता प्रदर्शित करता है कौन सा है? गन्ना, धान, गेहूं, चुकंदर। तो इसका आंसर है गन्ना। देखिए द्विरूपता, क्लोरोप्लास्ट द्विरूपता का मतलब ये है कि दो तरीके का, दो तरीके का क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, ऐसा आप समझ लीजिए, है ना। तो दो तरीके का क्लोरोप्लास्ट वो है सी फोर प्लांट में पाया जाता है, है ना। कौन से प्लांट में? सी फोर प्लांट में। और चारों ऑप्शन में गन्ना ही सी फोर प्लांट है, तो ऑप्शन क्या, आंसर क्या हो जाएगा? गन्ना, ठीक है। अगला देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया में चक्रिक एवं अचक्रिक फास्फोरिलेशन के दौरान होने वाली प्रक्रिया है N A D P H two का निर्माण, पी एस फर्स्ट एवं पी एस सेकेंड दोनों वर्णकों का योगदान, ऑक्सीजन का मुक्त होना और ए टी पी का निर्माण। तो देखिए मैं बता रहा हूँ चक्रिक अभिक्रिया में, तो चक्रिक अभिक्रिया में इसका आंसर फिलहाल तो ए टी पी का निर्माण है। देखिए चक्रिक अभिक्रिया में कितना ए टी पी बनता है? दो ए टी पी बनता है। कितना? दो। और अचक्रिक में कितना बनता है? एक ए टी पी, ठीक है, एक ए टी पी। इस तरीके से तीन ए टी पी बनता है प्रकाश अभिक्रिया में, है ना, प्रकाशीय अभिक्रिया में तीन ए टी पी। तो ए टी पी का निर्माण इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कार्बन डाई स्थिरीकरण के सी फोर चक्र का सर्वप्रथम वर्णन करने वाले वैज्ञानिक थे सेक्स, इमर्सन एवं अर्नोल्ड, हैच एवं स्लैक, ब्लैकमैन। तो इसका आंसर है option D, C, C, Hatch एवं स्लैक, ठीक है। हैच एवं स्लैक साइंटिस्ट ने सी फोर चक्र को बताया, इसलिए सी फोर साइकिल को हैच एवं स्लैक साइकिल भी कहते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं, N A D P H two की उत्पत्ति किससे होती है? अवायवीय श्वसन, glycolysis, P S first, P S second. तो इसका आंसर है P S second. P S second में क्या होता है? N A D P H two का निर्माण होता है। किसका? N A D P H two का। अगर आप फोटो सिस्टम सेकेंड देखेंगे उसका साइकिल, तो उसमें आपको दिखेगा कि उसमें N A D P H two बनता है, है ना। उसके बाद देखते हैं क्लोरोफिल का केंद्रीय धातु है लोहा, मैग्नीशियम, निकिल, कॉपर। तो इसका केंद्रीय धातु है मैग्नीशियम। और जैसे कि हीमोग्लोबिन में अगर देखा जाए आपको, तो हीमोग्लोबिन में आप बताओगे कि आयरन एफी केंद्रीय धातु है। उसी तरह क्लोरोफिल में मैग्नीशियम केंद्रीय धातु है, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की अंधकार अभिक्रिया होती है ग्रेना में, स्ट्रोमा में, मैट्रिक्स में, कोशिका द्रव्य में। तो इसका आंसर है स्ट्रोमा में।
अंधकार अभिक्रिया स्ट्रोमा में, और प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया होती है ग्रेना में। ठीक है, ग्रेना स्ट्रोमा समझ में आया? तो इस तरीके से अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण में कार्बन के मार्ग की व्याख्या के लिए केल्विन ने कौन सा रेडियो एक्टिव समस्थानिक का प्रयोग किया? तो सी फोर्टीन का, क्योंकि यही जो है वो रेडियो एक्टिव आइसोटोप है कार्बन के, है ना, सी फोर्टीन। और हाँ, अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड के मार्ग की व्याख्या के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ केल्विन को, क्रैब को, खुराना को, वॉटसन एवं क्रिक को। तो केल्विन को उन्होंने क्या किया, सी फोर्टीन कार्बन में ये पता लगाया, ठीक है, प्रयोग किया और इसके लिए उनको क्या मिला, नोबेल प्राइज़ मिला, है ना। तो इस तरीके से हुआ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए सीमाकारी कारकों का सिद्धांत दिया ब्लैकमेल ने, सॉरी ब्लैकमैन ने, हिल ने, रूबेन ने, कामेन ने। तो आंसर है ब्लैकमैन ने सीमाकारी सिद्धांतों को बताया कि कौन-कौन सा जो फैक्टर है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को प्रभावित करते हैं, किस सीमा तक प्रभावित करते हैं, ज़्यादा हुआ कम हुआ, इस बात को, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सा सीमा कारक नहीं होता, है ना, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, पर्ण हरित, प्रकाश। तो देखिए प्रकाश संश्लेषण के लिए कच्चे माल के रूप में किसका प्रयोग, प्रयोग किया जाता है, चार चीज़ों का, ये तीन तो है ही और एक पानी, मतलब कच्चा माल चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड, प्रकाश, क्लोरोफिल या पर्णहरी और पानी। अगर ये चारों होगा तो प्रकाश संश्लेषण अच्छा होगा, नहीं होगा तो प्रभावित होगी, ठीक है। लेकिन ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो है ये सीमाकारी कारक नहीं है, क्योंकि ऑक्सीजन खुद मुक्त होता है वातावरण में, है ना। तो इसलिए इसका सही आंसर है चारों में से ऑक्सीजन, है ना। तो गाइस वीडियो इतना ही है, पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए और टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए। Thank you.